Hello friends, myself drsuniltanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों बात करते हैं आज बिना ऑपरेशन साइनस का इलाज। बहुत अच्छा लगा ना दोस्तों सुनने में, बिना ऑपरेशन साइनस का इलाज। बट दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना एंड YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, जिससे रियली ऐसे अनेक उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको घर बैठे समय समय पे मिलता रहे। तो चलो दोस्तों बात करते हैं बिना ऑपरेशन साइनस का इलाज। दोस्तों ये जो लाइन है, हम जब पेशेंट हमारे पास आता है और ये ऐसा उसको, क्योंकि पेशेंट की एक फितरत है दोस्तों, वो ऐसा डॉक्टर ढूंढना चाहता है जो उसका बिना ऑपरेशन इलाज कर दे। बहुत खुशी होती है बिना दवाई के ही इलाज, ऐसे ही बिना ऑपरेशन के इलाज, बहुत अच्छा लगता है। बट दोस्तों इस, हाँ रियली ये ऐसा है, सबसे पहले हमें जानना होगा, हमारे को साइनस की जो प्रॉब्लम है उसकी तह तक जाना होगा, जिससे आप ये समझ सको कि हाँ ऑपरेशन के बिना भी इलाज हो सकता है और कहाँ ऑपरेशन की ज़रूरत है। दोस्तों जैसा आपको पता है synes problem क्या है कि जो हमारा गॉड ने हमारा नोज बनाया है, ये नोज जो हमारी जो चीक की बोन है और ये जो हमारी आगे की जो फ्रंटल बोन है, यहाँ आँख के जो पास में है, इस बोन में क्या है, एक खाली स्पेस होता है, जैसे मधुमक्खी के छत्ते में स्पेस नहीं होता ऐसे। और ये जो स्पेस है इनकी साइज़ अलग-अलग होती है। जैसे ये जो स्पेस है इसकी साइज़ बड़ी होती है, जिसको हम मैक्सिलरी साइनस बोलते हैं। ये जो स्पेस है इसको हम एथमॉइड साइनस बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं फ्रंटल साइनस बोलते हैं। और नोज के पीछे एक स्फेनॉइड साइनस होता है जो डीप में होता है। तो ये सारे जो साइनस हैं दोस्तों, ये अल्टीमेट इनकी ओपनिंग आके नोज में ओपन होती है, समझ गए। अब ये जो नोज और साइनस मिलके एक यूनिट की जैसे वर्क करते हैं, कैसे कि जैसे हम क्यों बनाया, ऐसा ऐसा क्या ज़रूरत पड़ गई थी गॉड को इस साइनस की फफूंद बनाने की। दोस्तों जब हम ब्रीदिंग करते हैं ना, तो ये जो पूरी एयर हमारे नीचे जो हमारा विंड पाइप है, हमारी ट्रेकिया है, जो हमारी सांस की नली है, उससे पहले नोज में जाने के बाद इस साइनस में जाती है। वहाँ क्या होता है, इस एयर का फिल्ट्रेशन होता है, इस एयर का प्यूरिफिकेशन होता है। आप स्ट्रीट में घूम रहे हैं, बाहर गंदगी है, वातावरण के अंदर जो है आज टेम्परेचर जो है 50 डिग्री है, लद्दाख में हम गए जहाँ माइनस में है, ये सारा काम कौन करता है? ये नोज और साइनस मिलके करते हैं। और एक फ्रेश ह्यूमिडिफाइड प्यूरिफाइड एयर हमारे विंड पाइप के थ्रू हमारे लंग्स में जाती है, जो हमारे जो है हीमोग्लोबिन को पूरी बॉडी में पहुंचाने का काम करती है। दोस्तों जब किसी को एलर्जी होती है, जो हमारे नाक के अंदर की म्यूकोजा में प्रॉब्लम क्रिएट होती है, एलर्जी और इन्फेक्शन के कारण सूजन आ जाती है, और वो सूजन जब हमारे साइनस के अंदर भी वो इन्फेक्शन जब साइनस में चला जाता है, जिसको हम sinusitis बोलते हैं। अगर किसी पेशेंट्स को ये अगर कंटिन्यू रहता है, बार बार नाक से छींकें आती हैं, पानी आता है, नोज़ ब्लॉक रहने लग जाता है, पेशेंट सारे दिन भर नोज़ को यूँ क्लीन करता रहता है, तो that we create, that we call sinus problem. दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि आपके साइनस के अंदर हम डॉक्टर को दिखाने जाते हैं और अगर मान लो डॉक्टर ने बताया या किसी कारण से आपको पॉलिप्स हैं और अगर डॉक्टर को आपने डॉक्टर ने आपको सर्जरी बता दी, तो दोस्तों इस स्टेज पे भी अगर आप एक उचित कदम उठा लेते हो तो आप बिना ऑपरेशन साइनस का इलाज हो सकता है। वो क्या है, सबसे पहले तो डॉक्टर के बताए अनुसार हमें जो है वो एक ट्रीटमेंट तो आपको लेना ही पड़ेगा। वो ट्रीटमेंट जैसे एक आ, कुछ एंटीबायोटिक्स हैं, कुछ उसमें डिकंजेस्टेंट है, माइल्ड स्टेरॉइड्स हैं, नेजल ड्रॉप्स हैं, जिससे आपको जो है आपकी जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल कंट्रोल हो गई। आपको ऐसा लग भी नहीं रहा कि मेरे को साइनस की प्रॉब्लम रहती है। बट दोस्तों बात यहीं ख़त्म नहीं होती है। उसके बाद you need a minimum medication just to prevent recurrence, कि आपको वो प्रॉब्लम बार बार डेवलप नहीं हो। बात समझ रहे हो? एक नेजल स्प्रे और एक टैबलेट है जो आपको कंटिन्यू लेनी पड़ेगी। दोस्तों इससे क्या होता है कि जो हमारा अंदर का जो साइनस है वो वेंटिलेटेड रहता है, उसकी जो ओस्टिया है जिसको हम ओपनिंग बोलते हैं वो कंटिन्यू ओपन रहती है और उसमें वो जो म्यूकोजा है वो फूलती नहीं है। और अगर किसी कारण से उसमें कोई छोटा मोटा पॉलिप बन गया या फूल भी गया तो दोस्तों वो उस स्प्रे के कारण और उस टेबलेट के कारण श्रिंक हो जाता है, बैठ जाता है। उसमें बिना सर्जरी भी वो क्या है बिल्कुल, लेकिन वो आपको अपनी इच्छा अनुसार बंद नहीं करना चाहिए। प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, इंडिया में क्या है, हर आदमी जाके गूगल पे फाइंड करता है कि ये तो लत लग जाएगी, इससे तो साइड इफेक्ट हो जाएंगे, या दोस्तों अगर आप कंटिन्यू ट्रीटमेंट लिया तो आपका पड़ोसी बोलेगा अरे ये आपने ये क्या कर दिया, चल मेरे साथ मैं बताता हूँ तेरे को, उस फला नीति से ठीक हो जाएगा। सो ऐसा नहीं करना। सेकंड, कुछ lifestyle में मॉडिफिकेशन करना है आपको। आपको जो एलर्जी, जो आपको ये लगता है कि इन इन चीज़ों से एलर्जी है, जैसे आपको जो है वो साफ़ सुथरा एटमॉस्फेयर हमें घर पे रखना है, आपको जिस चीज़ से एलर्जी रहती है उससे हमें बचाव कराना है, आपके जो है पिलो हैं, आपकी जो बेड शीट्स हैं उनको कंटिन्यू हमें क्लीन करना है, आपके घर में जो अगर पेट वगैरह कोई है तो उनसे भी आपको बचाव करना है। और इसके अलावा मॉर्निंग के अंदर आप जो हम बाहर घूमने जाते हैं तो हमें अगर आपको लगता है कि यहाँ हमारे जो है वो पोलन्स वगैरह ज़्यादा हैं तो आप मास्क यूज़ में ले सकते हैं। आपको जो है वो कंटिन्यू आपको प्राणायाम और मेडिटेशन हमें आपको करना चाहिए। एंड कुछ होम रेमेडीज़ हैं जो भी हम टाइम टू टाइम यूज़ में कर सकते हैं, जैसे गर्म पानी के गार्गल्स करने हैं, गर्म पानी आप गले के लिए सूदिंग होता है वो हमें लेना चाहिए, दूध और हल्दी हम ले सकते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा हम जो है तुलसी की चाय भी ले सकते हैं, इसके अलावा हम जो है वो बाकी जो है वो हनी जो है वो भी ले सकते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, इन सब चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हो बिना ऑपरेशन भी आपकी साइनस प्रॉब्लम का जो है मैनेजमेंट हो सकता है। सो, देखा दोस्तों, really this information is useful for you, so you can share to your other family friends and colleagues just to create awareness कि बिना ऑपरेशन भी साइनस का इलाज हो सकता है। सो, दोस्तों, I think you share this problem to your family and friends and colleagues. Thank you.